Hi guys, Atmanirbhar Bharat, आज सब जगह यही बात चल रही है कि आत्मनिर्भर भारत हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर और फाइनेंस मिनिस्टर ने यहाँ पर लॉन्च कर दी है। तो आइए क्विकली यहाँ पर हम समझते हैं कि आत्मनिर्भर भारत स्कीम में क्या-क्या ऐसे इंपॉर्टेंट की फैक्टर्स हैं जो हमें ध्यान में रखने हैं। सबसे पहला पॉइंट स्पेसिफिकली हम बात करेंगे एमएसएमई। यस, सब लोग यही पूछ रहे हैं ये एमएसएमई आखिरकार है क्या। Micro small medium enterprises. MSME ये एंटरप्राइजेस हैं जिनकी डेफिनेशन ऑलरेडी थी, बट अब वो डेफिनेशन पूरी चेंज हो चुकी है। एमएसएमई मतलब होता है माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम। पहले इस डेफिनेशन में मैन्युफैक्चरिंग और सर्विस एंटरप्राइजेस को अलग-अलग रखा गया था, अब ये जो बाइफिकेशन है इसको हटा दिया गया है। सिंपल लैंग्वेज में यहाँ पर जो अब क्राइटेरिया है वो बात करता है इन्वेस्टमेंट और उसके साथ में टर्नओवर। सो अब मैं जो फिगर्स बोल रहा हूँ वो आप ध्यान से सुनिए। 1 करोड़ 5 करोड़ माइक्रो के लिए, फिर हम बात करेंगे स्मॉल के लिए, सो 10 करोड़ एंड 50 करोड़। उसके बाद हम बात करेंगे मीडियम के लिए, तो वो है यहाँ पर 20 करोड़ एंड 100 करोड़। तो पहले जो फिगर्स बोले हैं वो है इन्वेस्टमेंट के, और दूसरे जो फिगर्स मैंने यहाँ पर बोले हैं वो यहाँ पर है टर्नओवर के। सो ये इन्वेस्टमेंट या फिर टर्नओवर के अंदर अंदर आप हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप 1 करोड़ के इन्वेस्टमेंट से कम इन्वेस्टमेंट है और आपका टर्नओवर 5 करोड़ से कम है तो आप माइक्रो एंटरप्राइज की डेफिनेशन में आते हैं। तो सबसे पहले तो इस आत्मनिर्भर स्कीम में इस डेफिनेशन को चेंज कर दिया गया है और ये नई डेफिनेशन थी। अब यहाँ पर बात आती है कि ये जो माइक्रो स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइजेस है, छोटी-छोटी एंटरप्राइजेस है, तो इनके इस टर्नओवर के लिमिट को और इन्वेस्टमेंट के लिमिट को इंक्रीज कर दिया गया है। इससे इंपैक्ट क्या होगा? इंपैक्ट ये होगा कि यहाँ पर गवर्नमेंट चाहती है कि सिर्फ छोटे-छोटे एंटरप्राइजेस यहाँ पर फायदा न ले, बल्कि जितने बड़े-बड़े एंटरप्राइजेस हैं उनको भी इसमें इंक्लूड करना चाहती थी। इसलिए मैक्सिमम अगर आप देखेंगे सो मीडियम एंटरप्राइजेस का टर्नओवर लिमिट 100 करोड़ तक जाता है। तो आप इससे अंदाजा लगाइए कितनी बड़ी-बड़ी एंटरप्राइजेस भी इस लिमिट के अंदर यहाँ पर आने वाली है। सो ये बात करी हमने एमएसएमई के बारे में, राइट। अब क्वेश्चन ये है कि इन एमएसएमईज को प्रॉब्लम क्या थी। ऑलरेडी ये जो सेगमेंट है, एंटरप्राइजेस है, बिजनेस करने के लिए भारी मात्रा में लोन ले चुके हैं and they are packed. Future में रोड मैप जिस हिसाब से दिख रहा है, बिजनेसेस आने वाले हैं, तो फ्यूचर में अगर उनको लोन की यहाँ पर ज़रूरत होगी तो गवर्नमेंट उनकी क्या हेल्प कर रही है। सो इस स्कीम के अंदर बोला गया है कि अगर ये जो कंपनीज है, ये जो एमएसएमईज है, ये फ्यूचर में लोन लेना चाहती है तो उनको लोन दिया जाएगा। 4 इयर्स का उन्हें कोलैटरल फ्री लोन दिया जाएगा। इस स्कीम को उन्होंने नाम दिया है कोलैटरल फ्री तो ऑब्वियसली है, but emergency credit line to businesses and MSMEs. तो ऐसे एमएसएमईज हैं, बट कुछ कंडीशंस हैं यहाँ पर। पहली कंडीशन, कौन से एंटरप्राइजेस जिनका टर्नओवर यहाँ पर 100 करोड़ से ज़्यादा होगा दूसरी कंडीशन, जिनका आउटस्टैंडिंग यहाँ पर 25 करोड़ से ज़्यादा होगा, ऐसे एंटरप्राइजेस को इस स्कीम के अंदर यहाँ पर दाखिल किया जाएगा। बट आपको ये स्कीम अगर अवेल करनी है 31 अक्टूबर 2020 के पहले आपको अवेल करनी होगी। तीसरी कंडीशन, 4 इयर्स का स्पैन होगा, टेनोर होगा, जिसमें पहला साल जो आपका रहेगा उसमें मॉरेटोरियम दिया जा रहा है 1 ईयर का, मींस आपको प्रिंसिपल रीपेमेंट यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं करना होगा। But question remains the same यहाँ पर कि क्या फायदा मिल रहा है, कितना लोन मिल रहा है। सो यहाँ पर उनको लोन दिया जाएगा 20% का। 20% of what? As on 29th February 2020। इस डेट पर आपका जितना लोन आउटस्टैंडिंग है उसका 20% आपको क्रेडिट यहाँ पर दे दिया जाएगा, एनबीएफसी देगी और बैंक देगी। इस तरीके से 4 साल का यहाँ पर आपको कोलेट्रल फ्री लोन यहाँ पर दिया जा रहा है। और अगर हम इस स्कीम में इस वैल्यू को देखें, that comes to 3 lakh crore rupees. यहाँ पर गवर्नमेंट इतना आपको हेल्प कर रही है। अब बात आती है ऐसे एमएसएमईज की जो यहाँ पर स्ट्रेस्ड है, यानी कि प्रॉब्लम में है, बिजनेस जिनका ढंग से नहीं चल रहा है उनका क्या। सो गवर्नमेंट ने स्ट्रेस्ड एमएसएमई की हेल्प करने के लिए यहाँ पर 20,000 करोड़ का अनाउंसमेंट किया है। बट वो भी लोन दिया जाएगा, बट वो लोन कैसा होगा? वो होगा सबऑर्डिनेट लोन। सबऑर्डिनेट लोन क्या होता है? अगर किसी कंपनी ने बहुत सारे डेट्स लिए हैं मार्केट से, उन्होंने पैसा उधार में लिया है और अगर वो कंपनी लिक्विडेशन में जाती है सो लिक्विडेशन में उसे पैसा लौटाना पड़ेगा। सबसे पहले जाता है पैसा सीनियर कैटेगरी के डेट को, उसके बाद में अगर रीपेमेंट होता है तो वो होता है सब ऑर्डिनेट डेट का। सो एक तरीके से गवर्नमेंट ने रिस्क तो लिया है, अगर कंपनी लिक्विडेशन में जाती है तो उनको पैसा बाद में मिलेगा। बट अगर हम यहाँ पर पॉजिटिव साइड देखें तो इक्विटी और प्रेफरेंस शेयर होल्डर से पहले उनको पैसा यहाँ पर मिलेगा। सो 20,000 का यहाँ पर सब ऑर्डिनेट डेट अनाउंस किया गया है फॉर स्ट्रेस्ड एमएसएमई। अब इसके बाद में हम बात करते हैं व्हाट अबाउट दोज एमएसएमई जो अच्छे से बिजनेस कर रहे हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो उनको वायबल बिजनेस को और कंटिन्यू करने के लिए, प्रॉस्पर करने के लिए यहाँ पर इक्विटी का इन्फ्यूज करने का यहाँ पर गवर्नमेंट ने यहाँ पर निर्णय लिया है और वो अमाउंट है 50,000 करोड़। 50,000 करोड़ का इक्विटी इन्फ्यूजन यहाँ पर किया जाएगा उन एंटरप्राइजेस में, एमएसएमई में, जो यहाँ पर वायबल बिजनेस कर रहे हैं। अब यहाँ पर एमएसएमई को डिस्कस करने के बाद में हम बात करते हैं अगला यहाँ पर जो अनाउंसमेंट किया गया है वो है मेक इन इंडिया। ऑब्वियसली जो चला आ रहा है उसको एक्सटेंड किया गया है but in a different way. Government ने यहाँ पर बोला है इस स्कीम के अंदर 200 करोड़ से नीचे नीचे वाले जितने भी ग्लोबल टेंडर्स है उन सबको डिसअलाउ कर दिया गया है। मोदी जी ने कहा था कि आप लोकल को वोकल कीजिए, उसी के चलते हुए यहाँ पर उनका कहना है कि 200 करोड़ तक के जितने भी ग्लोबली टेंडर्स आते थे उन सबको यहाँ पर डिसअलाउ कर दिया गया है। सारा काम इंडिया के अंदर होगा, भारत से होगा, भारत की कंपनी यहाँ पर करेगी। इस तरीके से बिजनेसेस को उन्होंने हेल्प करी है। अगला पॉइंट जो हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे जो इस स्कीम के अंदर आया है, दैट इज ईपीएफ, PF and TDS, इन तीन के बारे में हम यहाँ पर बात करेंगे। ईपीएफ यानी कि एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड यहाँ पर जो बोला गया है, ईपीएफ 12% एम्प्लॉयर, 12% यहाँ पर एम्प्लॉय मैंडेटरी स्टैट्यूटरी यहाँ पर कंट्रीब्यूशन किया जाता था। गवर्नमेंट पिछले तीन महीनों से जब से लॉकडाउन स्टार्ट हुआ है तब से यहाँ पर ऑब्वियसली हेल्प कर रही है। थ्री मंथ्स से उन्होंने 24% कंट्रीब्यूट किया है। अब थ्री मंथ्स और एक्सटेंड करते हुए 24% गवर्नमेंट ही यहाँ पर कंट्रीब्यूट करने वाली है, वो भी बहुत बड़ी हेल्प है and that comes to 2500 crore rupees का यहाँ पर रिलीफ मिलने वाला है। बट यहाँ पर पीएफ की अगर हम बात करें, प्रोविडेंट फंड की, जहां पर 12% का रेट चलता था उसको रिड्यूस करके 10% पर ले आया गया है and that comes to 6750 crore rupees का हेल्प जो इस स्कीम में इंक्लूड किया गया है। अब यहाँ पर हम ईपीएफ को अगर थोड़ा सा और यहाँ पर ओपन करें, सो ईपीएफ में ये स्कीम किसके लिए ओपन की गई है, तो यहाँ पर क्राइटेरिया है ऐसी फर्म्स जिनके एम्प्लॉइज 100 से कम है और उन एम्प्लॉइज में से 90% एम्प्लॉइज की जो सैलरी है वो 15,000 रुपीज से कम है, वहां पर ईपीएफ का 24% का कंट्रीब्यूशन गवर्नमेंट करेगी। अगर हम ईपीएफ में एक और पॉइंट डिस्कस करें तो यहाँ पर 5 करोड़ वर्कर्स को यहाँ पर हेल्प की जा रही है उनको एडवांसेस देने में। एडवांस का क्राइटेरिया यहाँ पर गवर्नमेंट ने क्या बोला है, उन्होंने बोला है कि आपके थ्री मंथ्स के वेजेस जितने होते हैं वो, या फिर जो फिगर आता है 75% ऑफ योर कंट्रीब्यूशन। अब अगर यहाँ पर हम ईपीएफ की एक और पॉइंट डिस्कस करें, सो ईपीएफ में 5 करोड़ वर्कर्स को यहाँ पर एडवांस देने में गवर्नमेंट ने हेल्प करी है। 5 करोड़ वर्कर्स को कैसे एडवांसेस दे रहे हैं, उन्होंने क्राइटेरिया बनाया है। अगर आप एडवांस चाहते हैं तो आपको क्या अमाउंट मिलेगा, थ्री मंथ्स की आपकी सैलरी या फिर आपका ईपीएफ का 75% का अमाउंट, which ever is lower, उतने एडवांसेस गवर्नमेंट पे करेगी हमारे वर्कर्स को उनके वेजेस के हिसाब से। सो ये ईपीएफ पीएफ के हमने दोनों डिस्कशन किए। Now comes the point TDS. दोस्तों बहुत ही ज्यादा कंट्रीब्यूशन यहां पर हो रहा है, कंट्रीब्यूशन लिक्विडिटी रिलीज हो रही है, इस मैनर में हो रहा है। जब गवर्नमेंट ने कहा कि हम आपके टीडीएस के रेट में 25% की कटौती कर रहे हैं, यानी कि प्रोफेशनल फीस में अगर 10% टीडीएस कटता था तो वो 7.5% कटेगा। So all non salaried people, professional fees, rental income, आपके कॉन्ट्रैक्ट में आपकी जो इनकम हो रही है, उसके अलावा जो भी तरीके के यहाँ पर टीडीएस कटते थे वहां पर 25% से लेस कर दिया गया है और इससे लिक्विडिटी रिलीज हुई है, that comes to 50,000 crore rupees. इस तरीके से ये कुछ चार इंपॉर्टेंट पॉइंट हमने और डिस्कस करें। अब कुछ अदर पॉइंट्स इस स्कीम के अंदर जो इंपॉर्टेंट है, आइए उनको देखते हैं।
इसी तरीके से यहाँ पर गरीब कल्याण योजना चलती आ रही है, जहाँ पर 5 किलो राइस वीट यहाँ पर गरीबों में बांटना हो वो गवर्नमेंट करने ही वाली है। 1000 रुपीज़ यहाँ पर पुअर फैमिलीज जो है, पुअर विडोज है या फिर पुअर दिव्यांग है, उनके अकाउंट में जाने वाले हैं। जन धन योजना के अंदर कुछ वुमेन में या फिर जो भी रजिस्टर्ड बैंक अकाउंट्स है वहाँ पर 500 रुपीज़ पर मंथ जाने वाला है। इस तरीके से गरीब कल्याण योजना तो चली रही है। गैस सिलेंडर फ्री करना हो 3 मंथ्स के लिए, वो भी सुविधा गवर्नमेंट ने यहाँ पर हमें दी है। अब अगर हम बात करें लिक्विडिटी रिलीज करने के लिए, सो कैश रिजर्व रेशियो का यहाँ पर परसेंटेज कम करने की वजह से काफ़ी लाख करोड़ रुपीस का लिक्विडिटी यहाँ पर रिलीज हुई है। मोरेटोरियम जो ईएमआई का यहाँ पर ऑलरेडी मिला हुआ था 3 मंथ्स का, वो टर्म लोन्स के लिए 3 मंथ्स के लिए और एक्सटेंड कर दिया गया है। इसीलिए हमें यहाँ पर 3 मंथ्स के लिए ईएमआई पे नहीं करनी है। जो करना चाहते हैं वो ऑप्ट कर सकते हैं इस सिचुएशन। कुछ दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और हैं यहाँ पर, जैसे रेरा। रेरा के अंदर रियल एस्टेट रेगुलेशन एक्ट के अंदर जितने भी डेडलाइंस थे प्रोजेक्ट कंप्लीट करने के लिए, कंप्लीशन करने के लिए, उनको एक्सटेंड कर दिया गया है और एक नई शुरुआत करने के लिए कंप्लीशन सर्टिफिकेट को इशू करने के लिए बोला गया है फॉर रिस्पेक्टिव यहाँ पर जितने भी प्रोजेक्ट चल रहे हैं। And the last point is very small, debit card transaction जो है यहाँ पर फ्री ऑफ कॉस्ट कर दिए गए, यानी कि कोई चार्जेस नहीं लगेंगे। इस तरीके से हमने डिस्कस किया एमएसएमई के लिए क्या इंपॉर्टेंट यहाँ पर पॉइंट्स आए हैं आत्मनिर्भर योजना के अंदर, और इसके अलावा हमने कुछ इंपॉर्टेंट टीडीएस, पीएफ और ईपीएफ के पॉइंट्स को डिस्कस किया है। आई होप आपको ये अच्छा लगेगा। अगले और जितने अनाउंसमेंट होने वाले हैं तो उनके लिए आप टच में रहिए और Ekeeda Channel को देखते रहिए। Thank you.